Lambda V, lambda x and lambda m represent the wavelength of visible. Visible wave के लिए लैम्डा ये है, ये एक्सरे के लिए है और ये microwave के लिए है। तो आपको इनमें से बताना है कि कौन सबसे ज्यादा है, कौन सबसे कम है। तो हम ये जानते हैं इनमें लैम्डा एम सबसे ज्यादा होगा, यानी microwave का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है और सबसे कम जो होगा वो आपके पास एक्सरे का होता है। तो एक्सरे सबसे कम है और ये विजिबल इन दोनों के बीच में आएगा, ठीक है। तो क्या आ रहा है आपके पास ऑप्शन में देखें तो सबसे ज्यादा लैम्डा एम इसमें, इसमें आ रहा है और लैम्डा ये गलत, ये सही होगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारे पास।